Hello everyone, very good morning to all of you. कैसे हैं आप सब? सभी लोग फटाफट लाइव आ जाइए। बच्चों जितने लोग भी लाइव आ चुके हैं सेशन को फटाफट शेयर करना स्टार्ट कर दिए भाई, ठीक है। आज हम लोग करने वाले हैं geometry का क्या बताओ पार्ट फाइव। geometry का होने वाला है क्या बताइए यहाँ पर पार्ट फाइव। टोटल हम लोग कितने क्लास करने वाले हैं? टोटल करने वाले हैं पंद्रह क्लास इसकी, जिसमें पार्ट फाइव हम लोग आ चुके हैं। और हर क्लास में क्या बताइए यहाँ पर ठीक है, हर क्लास के अंदर हम लोग क्या करते हैं, इंपॉर्टेंट चीजों को सीखते हैं कुछ और उन पर कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस की बात करते हैं। तो कंसेप्ट और प्रैक्टिस क्वेश्चन की बात होती है, सभी लोग फटाफट जुड़ते जाइए, ठीक है। सूरज सूरज कुमार आ चुके हैं, सभी लोग फटाफट शेयर वेयर कर दो जिससे जुड़ जाए सारे के सारे, ठीक है। चलिए, तो आपको पता है देखिए स्पेशल फिफ्टीन करके मैंने एक सीरीज चलाई है geometry की। इससे पहले मैंने चलाई थी ट्रिग्नोमेट्री की, उसमें पंद्रह क्लास हम लोगों ने टोटल कंप्लीट की है, ठीक है। आज चल रही है आपकी geometry की सीरीज, इसमें पंद्रह क्लास में आज हम लोग क्लास फाइव पर आ चुके हैं ऑलरेडी, ठीक है। चलो ये देखिए पूरी हमारी टीम है जिसके बारे में सभी परिचित हैं, ठीक है। बाकी जो नए बच्चे हैं इन्होंने अभी तक online benchers का ऐप डाउनलोड नहीं किया भाई, जाके प्ले स्टोर से फटाफट online benchers का ऐप डाउनलोड कर लिए, ठीक है। दूसरा online benchers के टेलीग्राम चैनल से फटाफट सभी लोग जुड़ जाइए, ठीक है। बच्चों ये देखिए कुछ आपके बैचेज हैं जो आ रहे हैं इस समय, ठीक है। ये क्या है, एस्पायर CDS two two thousand twenty one batch two, बिल्कुल नया बैच आप सभी के लिए। उन्नीस जनवरी से बच्चों बैच आ रहा है, उन्नीस जनवरी से। वैलिडिटी क्या है, वन ईयर है, और फीस क्या है, थ्री फोर डबल नाइन, ठीक है। और ये फीस कब तक है बताओ, टेंथ जनवरी मिडनाइट तक आपकी ये फीस है। नया बैच है बिल्कुल, जो बच्चे CDS two two thousand twenty one की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। अच्छा, इसकी जो आपके कोर्स डिटेल क्या है, थ्री हंड्रेड प्लस लाइव क्लास है, फाइव प्लस लाइव आवर्स हैं, दो सौ पीडीएफ है, सिक्स थाउजेंड प्रैक्टिस क्वेश्चन है, टेन मॉक टेस्ट है और कंप्लीट बुक आपको मिलने वाली बच्चों इसके साथ, ठीक। दूसरा ओटीए की जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं, ओटीए टू टू थाउजेंड ट्वेंटी वन, ठीक है, ओटीए टू टू थाउजेंड ट्वेंटी वन जो इसकी तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। इसका भी बैच टू आ चुका है, बैच वन आप लोग पढ़ रहे होगे, बैच टू आ चुका है। उन्नीस जनवरी से बैच स्टार्ट होने वाला है। वैलिडिटी क्या है, वन ईयर है। प्राइस आपको दिया गया है टू ट्रिपल नाइन, ठीक है। ये वैलिड कब तक है बताओ, टेंथ जनवरी मिडनाइट तक, ठीक है। इसकी कोर्स डिटेल आप देख सकते हैं, ठीक है बच्चों। चलिए सभी लोग फटाफट आ जाओ। तो कौन कौन आ चुका है भाई, सर्वेश आ चुके हैं, वरुण आ चुके हैं, सौरभ राज आ चुके हैं, ऑलराउंडर वर्ल्ड आ चुके हैं, बहुत अच्छे बहुत अच्छे, ठीक है। सब लोग फटाफट जुड़ जाओ। तो क्या भाई क्लास को स्टार्ट किया जाए? अगर आप कॉपी पेन लेके तैयार हैं तो क्लास को स्टार्ट करते हैं हम लोग, ठीक है। एक बार सभी लोग कमेंट कर दो और सेशन पसंद आए तो भाई लाइक और शेयर करते रहिएगा, ठीक है। चलिए, तो कल मैंने आप लोगों को पढ़ाया था बच्चों, कल भी क्लास आप लोगों को हुई थी, कल हमने पढ़ा था ट्रायंगल के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी, उसको सीखा था हम लोगों ने, ठीक है। आज स्टार्ट कर रहा हूं एक बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट जिससे बहुत बार क्वेश्चन आपके एग्जाम में बच्चों आता है, काफी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट, तो नोट कर लो, ठीक है। ये जो टॉपिक है आज हम लोग पढ़ेंगे रेगुलर हेक्सागन। कल हम लोगों ने क्या पढ़ा था, ठीक है ध्यान सुनना, कल हम लोगों ने पढ़ा था अगर आपको याद होगा तो कल पढ़ा था हम लोगों ने क्या, तो आपका साइन रूल और कोसाइन रूल पे बेस्ड क्वेश्चन लगाए थे। जय हिंद सभी को, ठीक है। आज मैं पढ़ाने वाला हूं रेगुलर हेक्सागन के कंसेप्ट्स, कि भाई रेगुलर हेक्सागन में क्या-क्या कंसेप्ट्स होते हैं, क्योंकि बहुत बार क्वेश्चन बच्चों रेगुलर हेक्सागन से आपके एग्जाम में आते रहते हैं, ठीक है। तो रेगुलर हेक्सागन और रेगुलर ऑक्टागन दोनों के बारे में हम लोग सारी चीजें पढ़ेंगे। तो आज हेक्सागन पढ़ेंगे, कल हो सकता है हम लोग ऑक्टागन को भी पढ़ें और उसके बारे में बात करें, ठीक है। अब देखो इसमें क्या-क्या चीजें हैं, क्या-क्या बारीकियां हैं, मैं सारी बात आपको यहां पर समझाने वाला हूं, ध्यान समझना सभी लोग, ठीक है। चलिए सबसे पहले बात होती है रेगुलर हेक्सागन, ठीक है भाई। तो हेक्सा मतलब क्या होता है, छह। तो साफ साफ समझ में आ रहा है बच्चों, इसके अंदर साइड कितनी होंगी, छह होंगी। तो आप लिखोगे एक, यहां क्या बताओ दो, यहां क्या बताओ तीन, यहां क्या लिखा आपने इस तरह से चार, और यहां क्या बताओ आपका पांच, और यहां क्या बताओ छह, ठीक है। ध्यान समझना बच्चों यहां पर। चलिए तो यहां पर क्या हो गया आपके सामने, अगर आप ध्यान देखोगे हेक्सागन को, रेगुलर हेक्सागन को, तो आप कहेंगे इसमें नंबर ऑफ साइड्स कितनी है बताओ, छह है। बात समझ में आ रही है, ठीक है। तो इसके अंदर क्या होता है आपको नंबर ऑफ क्या बताओ यहां से साइड्स, नंबर ऑफ साइड्स कितनी बताओ, छह है। अच्छा नंबर ऑफ साइड्स छह है, आप जानते हो रेगुलर, रेगुलर का मतलब क्या होता है, सभी साइड बराबर होंगी। मतलब बेटा अगर ये लंबाई ए है, ध्यान सुनना, अगर ये लंबाई ए है, ये लंबाई ए है, एकदम बेसिक समझा रहा हूं, पूरे कंसेप्ट नोट कर लेना तभी क्वेश्चन लगाने मजा आएगा, ठीक है। ये ए है, ये भी आपका ए है, और ये भी क्या होता है आपका ए है, और इधर से ये भी आपका ए है, ठीक है। तो रेगुलर हेक्सागन आप देख रहे हो साफ साफ बच्चों, इसके अंदर क्या हो गया बताओ, छह साइड है और छह की छह क्या है बताओ, बराबर है। बात समझ में आ रही है, ठीक है। अब देखो ध्यान से, ठीक है, ध्यान सुना, बहुत बातें यहां पर समझने वाले हैं। सबसे पहली बात, नंबर ऑफ साइड्स क्या होंगे, छह। अगर मैं आपसे पूछता हूं सम ऑफ, ध्यान रखना, सम ऑफ क्या बताओ, इंटीरियर एंगल्स, ध्यान सुनो कि भाई जो अंदर वाले एंगल हैं, टोटल कितने एंगल हैं अंदर, छह एंगल हैं, ठीक है, इनका सम कितना होगा, सम, ठीक है। तो आप सभी जानते हो किसी भी पॉलीगन के अंदर जो सम ऑफ इंटीरियर एंगल होता है वो क्या होता है, n minus two into one eighty, ठीक है। तो आप यहां क्या लिखोगे, यहां बच्चों लिखोगे सिक्स माइनस टू और इंटू क्या बताओ वन एट्टी डिग्री। तो छह में से दो गया चार गुणा एक सौ अस्सी कितना आ जाएगा सात सौ बीस, और क्या बताओ यहां से डिग्री। तो इसका मतलब इन सभी का जो सम है वो कितना है बताओ, सात सौ बीस है, ध्यान रखो इन सभी का सम। अच्छा एक बात बताओ, अगर ये रेगुलर है तो बेटा ये सारे के सारे बराबर भी तो होंगे, जल्दी बोलो, अगर ये रेगुलर है तो क्या ये सारे के सारे बराबर भी होंगे? रेगुलर का मतलब यही होता है कि सारे इंटीरियर और सारे एक्सटीरियर क्या होते हैं, बराबर होते हैं। अच्छा आपने कहा भाई सबका सम सात सौ बीस है, तो बताओ मुझे फटाक से यहां पर अगर मैं लिखता हूं ईच, ईच मतलब प्रत्येक, ईच इंटीरियर एंगल, तो आप कहोगे सर सिंपल सा है, सात सौ बीस डिग्री को आप किससे भाग कर दो, छह से। भाई एक दो तीन चार पांच छह, छह है तो आपने छह से भाग कर दिया, तो छह से भाग करके क्या आ गया बताओ, एक सौ बीस डिग्री आ गया। छह से भाग करके क्या आ गया बताओ, एक सौ बीस डिग्री आ गया। अगर क्लियर है तो फटाफट कमेंट करते जाओ, अरे बोलो हाँ या ना, बिल्कुल। तो आपने कहा ईच इंटीरियर एंगल कितना आ गया बताओ, एक सौ बीस।
अच्छा, अगर मैं आपसे पूछता हूं इसको बढ़ा दो, इसे बढ़ा दो, तो बाहर बाहर क्या बन जाएंगे? एक्सटीरियर एंगल बन जाएंगे, ठीक है। मैं बच्चों आपसे पूछूं कि बताओ सम ऑफ एक्सटीरियर एंगल, तो आप सभी को मैंने पॉलीगन पढ़ा रखा है, सबको पॉलीगन पढ़ाया हुआ, ध्यान सुनना। तो सम ऑफ एक्सटीरियर एंगल मैंने आपको बताया था, या आपने कहीं भी सीखा भी होगा कि भाई किसी भी पॉलीगन में जो बाहर बाहर एंगल होते हैं उनका सम हमेशा 360 होता है। उन सभी का सम बच्चों जो होता है वो हमेशा क्या होता है? वो हमेशा 360 होता है। बात समझ में आ रही है? हमेशा कितना होता है? 360 सम ऑफ एक्सटीरियर एंगल। अब बात होगी तो हो गया सम ऑफ एक्सटीरियर एंगल। अगर मैं आपसे पूछता हूं बताओ ईच, ईच क्या बताओ exterior angle, each exterior angle मतलब प्रत्येक बाह्य कोण, प्रत्येक बाह्य कोण, ठीक है। तो आप क्या लिखोगे बताओ यहां पर? आप लिखोगे 360 बटे, ठीक है, आप बढ़ाओगे तो 6 बनेंगे क्लॉकवाइज, 6 बनेंगे एंटी क्लॉकवाइज, आप लोगों को पढ़ा चुका हूं, तो उसमें 6 ही आप यूज करेंगे, या तो क्लॉकवाइज या तो एंटी क्लॉकवाइज। तो 6 से भाग कर दो तो ईच एक्सटीरियर एंगल कितना आ गया बताओ? 60 डिग्री। जल्दी बोलो भाई, ईच एक्सटीरियर एंगल क्या आ गया? 60 डिग्री। तो ये एंगल क्या है बताओ? ये है 120 डिग्री। सुनते जाओ, बहुत चीजें समझ में आएंगी यहां से। ये 120 डिग्री, ये भी 120 डिग्री, ये भी आपका क्या बताओ 120 डिग्री, ये 120 डिग्री और ये 120 डिग्री। अगर आप इसको थोड़ा आगे बढ़ा दो ऐसे, तो आप देख रहे हो खुद ही, अगर ये 120 डिग्री है तो बाहर वाला क्या होगा? 60 डिग्री। हर तरफ बढ़ा लो, सारे 60 होंगे। क्या यहां तक बातें क्लियर हैं? तो फटाफट कमेंट करो सभी लोग, सभी लोग फटाफट कमेंट कर दो। मैं साइड में हट चुका हूं, इधर हट जाता हूं, ज्यादा सही रहेगा, ठीक है। और हर चीज का स्क्रीनशॉट लेते रहना, तभी क्वेश्चन लगाने में आगे मजा आएगा, जब चीजें आपको क्लियर होंगी। और इसमें बहुत इंपॉर्टेंट बातें हैं, एक से एक खतरनाक बातें हैं। अभी आपका लेवल धीरे धीरे बढ़ता जाएगा, लेकिन पहले आप सीखो, समझो, तब बढ़ेगा। <clears throat> ठीक है भाई, फटाफट कमेंट कर दो अगर चीजें क्लियर हैं, समझ में आ गई है, ठीक है। निखिल रावत आप अच्छा पढ़ाते हैं, thank you बेटा। ठीक है भाई, सबको क्लियर है। और बहुत क्वेश्चन बच्चों रेगुलर हेक्सागन से, रेगुलर ऑक्टागन से, अभी बड़ी खतरनाक खतरनाक बातें भी आएंगी इसके अंदर, अभी तो छोटी बातें मैं लिख रहा हूं। क्लियर भाई? ठीक है, चलते हैं अगली स्लाइड की ओर। I hope यहां तक सबको समझ में आ चुका है कि नंबर ऑफ साइड्स क्या है, बच्चों वाली बातें, ठीक है। लेवल धीरे धीरे बढ़ता जाएगा, समझो ध्यान से। अच्छा बच्चों देखो नेक्स्ट पॉइंट क्या है, नेक्स्ट पॉइंट क्या है देखिए, जैसे मान लो आपको हेक्सागन दिया गया है, बहुत इंपॉर्टेंट बात आपको समझाने वाला हूं, ठीक है। हेक्सागन मान लो ऐसे, ठीक, यहां मिलाया इधर, ये मिलाया इधर, ठीक है, ये मिलाया इधर और ये मिलाया क्या बताओ इधर, ठीक है। चलिए चलो, तो ये पॉइंट आपका ए है, ये पॉइंट आपका बी है, ये पॉइंट आपका सी है, ये पॉइंट आपका डी है, ये पॉइंट आपका ई है और ये पॉइंट क्या होता है आपका एफ है, ठीक है। A B C D E F, यहां तक क्लियर है, ठीक है। अब सुनना मुद्दे की बात बच्चों, मुद्दे की बात। अच्छा एक बात बताओ, थोड़ा ध्यान समझो, अगर ध्यान रखो, अगर मैं सी से ई को मिला दूं इस टाइप से, ठीक है, सीई। तो बच्चों क्या ये डायगोनल है इसका? जल्दी बोलो, आप कहोगे हाँ सर ये डायगोनल है, ठीक है। तो सीई क्या है? डायगोनल है, ठीक है। अच्छा मैं अगर आपको सीएफ मिला के दे दूं, सीएफ, ठीक है, या कलर चेंज करता हूं थोड़ा सा मैं इसको, ठीक है, इसे कलर कर देते हैं हम लोग इधर से, ठीक है, ये वाला, ठीक है, बात को समझो, बहुत इंपॉर्टेंट बात बताने वाला हूं यहां पर, ठीक। चलो अब देखो बच्चों ध्यान सुनो, जब क्या करोगे आप, आपने सी से ई को मिला दिया तो एक डायगोनल बन गया, सी से एफ को मिला दिया एक डायगोनल बन गया। बताओ सीई और सीएफ ऐसे आप कहीं मिला सकते हो, ठीक है, ध्यान रखना, ठीक है। सीई और सीएफ में बच्चों कौन बड़ा होगा कौन छोटा होगा, बताओ भाई। सीई और सीएफ में कौन बड़ा होगा, क्या इस बात को आप सोच पा रहे हो? जल्दी बोलो, सीई और सीएफ में कौन बड़ा होगा, फटाफट कमेंट करो, जल्दी कमेंट कीजिए भाई। ये सीई और सीएफ में किसकी लंबाई ज्यादा होगी, किसकी लंबाई ज्यादा होगी? तो आपको अगर सर साफ साफ दिख रहा है भैया सीएफ जो है वो क्या होगा, वो बड़ा होगा, किससे बताओ? सीई से। आप कहोगे हाँ सर सीएफ बड़ा होगा, क्या बताओ? सीई से, ठीक है। अब सुनो भैया, वास्तव में भैया दोनों ही डायगोनल है, ये भी एक डायगोनल है, ये भी एक डायगोनल है, मतलब विकर्ण बोलते हैं, ठीक है। अच्छा ये भी एक डायगोनल है, ये भी एक डायगोनल बच्चों, इसे हम लोग क्या बोलते हैं, इसे बोलते हैं लॉन्गर डायगोनल, लॉन्गर क्या बताओ डायगोनल, ठीक है, मतलब बड़ा डायगोनल, ठीक है। और इसको क्या बोलते हैं, शॉर्टर डायगोनल, क्या बोलते हैं बताओ, शॉर्टर क्या बताओ यहां से डायगोनल, लॉन्गर डायगोनल और क्या बताओ शॉर्टर डायगोनल। बात समझ में आ रही है? ठीक है, सुनते हैं यहां ध्यान सभी लोग पहले, ठीक है। अच्छा एक बात देखो, मान लो बच्चों कि ये साइड क्या है बताओ, ये तो ए है, समझो ध्यान सभी लोग सीखो, बहुत मजा आएगा। ये ए है, ये भी आपका क्या बताओ ए है, ये भी आपका क्या बताओ ए है, ये क्या बताओ आपका ए है, सुनो आराम से, ठीक है। ये भी आपका क्या बताओ ए है और ये भी क्या बताओ ए है। तो सबसे पहली बात दिमाग में सेट कर लो, दिमाग में सेट कर लो कि अगर कोई भी रेगुलर हेक्सागन है तो सारी साइड की लंबाई तो बराबर होगी, सारी साइड लंबाई बराबर होगी, ठीक है, ध्यान रखो। तो लॉन्गर डायगोनल और शॉर्टर डायगोनल की वैल्यू क्या होती है बेटा, ध्यान रखना, हमेशा जो लॉन्गर डायगोनल होता है वो क्या होता है, वो टू ए होता है। क्यों होता है अभी समझा दूंगा। मतलब ये जो लंबाई है ये हो जाए, या बी से ई मिला दो, ठीक है, या और एक ऑप्शन मिला सकते हो ए से डी मिला दो, ठीक है। तो ये क्या है बताओ, ये आपके लॉन्गर डायगोनल है, बात समझ में आ रही है। तो लॉन्गर डायगोनल की लंबाई हमेशा क्या होगी, टू ए होगी, ठीक है। जो शॉर्टर डायगोनल है, शॉर्टर जैसे सीई है या बी एफ मिला दो यहां से, या क्या बताओ ए से ई मिला दो, ये शॉर्टर डायगोनल बच्चों इनकी लंबाई हमेशा क्या होती है, ए रूट थ्री होती है। इसको हमेशा ध्यान रखना, क्या होती है, ए रूट थ्री। क्यों होती है अभी आपको समझाऊंगा, ठीक है, पहले नोट कर लो फटाक से। जो लॉन्गर डायगोनल है, ठीक है, वो हमेशा टू ए होगा, शॉर्टर डायगोनल क्या होगा बताओ, वो होगा आपका ए रूट थ्री। क्यों होगा अभी आपको समझाऊंगा प्रूफ करके। अच्छा नेक्स्ट पॉइंट देखो, मतलब पॉइंट समझो। पॉइंट बच्चों ये है, अगर मैं कहता हूं कि लॉन्गर डायगोनल, लॉन्गर डायगोनल, तो लॉन्गर डायगोनल कौन कौन से हैं, ठीक है, ध्यान सुनना। एक तो बी से ई मिलाया आपने, एक से सी से एफ, तो सी एफ लिख लो, और क्या बताओ यहां से बी ई लिख लो, ठीक है, ध्यान सुनना, एक तो कौन कौन सा हो गया आपका, इधर से मिला दिया सी एफ और क्या हो गया बताओ बीई, और एक क्या हो गया ए डी, यहां क्या हो गया बताओ ए डी। बात समझ में आ रही है? ठीक है। अगर मैं आपसे कहता हूं बताओ शॉर्टर डायगोनल क्या होंगे, शॉर्टर डायगोनल कौन कौन से होंगे, ठीक है, तो शॉर्टर डायगोनल क्या होगा, पहली बात तो आप सीई मिला दिए, ऐसे एसी मिला दोगे और ऐसे बीई मिला दोगे, ठीक है, तो यहां से क्या हो जाएगा सीई, एसी और एई, ठीक है, सीई कॉमा क्या बताओ एसी, फिर देख लो सीई, एसी और एई, ठीक है, इनमें से कुछ भी पूछा जाए, ठीक है, ये सब क्या होंगे बताओ बराबर। और क्या हो सकता है बताओ, और भी हो सकता है कौन सा, ये इधर से बी एफ, एफ डी और बी डी, तो बी एफ, ठीक है, यहां से क्या बताओ एफ डी और क्या बताओ बी डी। बात समझ में आ रही है? इनमें से किसी भी लंबाई पूछी जाए तो वो क्या होगा, शॉर्टेड डायगोनल होगा, वो क्या होगा ए रूट थ्री होगा। बात समझ में आ रही है? और लॉन्गर डायगोनल जो होगा वो क्या होगा, टू ए होगा। अच्छा बताओ, अगर हेक्सागन में पूछा जाए नंबर ऑफ डायगोनल्स कितने होंगे, ठीक है, नंबर ऑफ क्या बताओ डायगोनल्स, हिंदी में कहते हैं विकर्णों की संख्या, विकर्णों की संख्या। तो आपने पॉलीगन के अंदर पढ़ा होगा बच्चों, विकर्णों की संख्या का फॉर्मूला क्या होता है, n into N minus three और डिवाइड बाई क्या बताओ टू। तो एन का मान क्या है, छह है, ठीक है, इंटू क्या लिखोगे six minus three, n into n minus three divide by क्या बताओ टू। तो छह में से तीन गया तीन हो जाएगा, तो आप लिखोगे छह गुना तीन, ठीक है, और बटे क्या बताओ दो, छह तिया अठारह बटे दो कितना आ जाएगा बताओ नौ। नौ डायगोनल होंगे, पक्की बात नौ डायगोनल होंगे। तो आप देख सकते हो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, तो तीन होंगे लॉन्गर डायगोनल, छह होंगे शॉर्टर डायगोनल। लॉन्गर डायगोनल की जो लंबाई होगी बेटा वो हमेशा क्या होगी, टू ए होगी, और शॉर्टर डायगोनल की लंबाई हमेशा क्या होगी, वो होगी ए रूट थ्री। क्यों होगी अभी आपको सब समझाऊंगा सिखाऊंगा। क्या यहां तक क्लियर है तो फटाफट कमेंट करो सभी लोग फास्ट। कंसेप्ट की बात चल रही है, पहले कंसेप्ट सीखो, that's the most important thing. तो वहां से बहुत चीजें आपको समझ में आएंगी, सीखते चलो पहले। अगर यहां तक क्लियर है तो फटाफट कमेंट कर दीजिए सभी लोग, अगर यहां तक क्लियर है तो फटाफट कमेंट कर दीजिए, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब एक बात आपको समझाता हूं, थोड़ा दिमाग लगाना, एक बात समझते हैं हम लोग, ठीक है। जैसे मान लो आपको हेक्सागन दिया गया है, एक दो, इधर से तीन, यहां से चार, यहां से पांच और यहां से क्या बताओ छह। तो हो गया ए, ये क्या आ गया बताओ आपका बी, ये क्या आ गया सी, ये आ गया डी, ये क्या आ गया ई और ये क्या आ गया बताओ एफ। ध्यान से एकदम समझो, चीज को सीखो। तो A B C D E F बच्चों क्या है, हेक्सागन है, हेक्सागन है, ठीक है। अब मैं आपसे कहता हूं कि बताइए सीई की लंबाई क्या होगी, सीई की लंबाई, सी से ई की लंबाई आपको निकालना है, ठीक है। आपको अगर सर सी तो क्या है, वो शॉर्टर डायगोनल है, बोलो हाँ है ना, सी के मान क्या है, वो शॉर्टर डायगोनल है, ठीक है। उसकी लंबाई क्या आएगी, ए रूट थ्री आपने अभी बताया था।
क्या होगी? ए रूट थ्री होगी, आपने बताया था, ठीक है। तो मैं कहता हूं ठीक है, मैंने बताया तो था, लेकिन उसको समझो तो कैसे आएगा। अच्छा ये ए है, ये ए है, ये भी आपका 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 ए है। तो अब मैं ये समझाना चाह रहा हूं आपको कि भाई ये सीई का जो मान है वो ए रूट थ्री क्यों हुआ, सीई का मान जो है वो ए रूट थ्री क्यों हुआ, समझने का प्रयास करना सभी लोग, बहुत मजा आएगा। अच्छा बताओ ध्यान से, सब लोग सुनो ध्यान से। अच्छा बताओ, सबसे पहली बात, जो ट्रायंगल डीसीई है बच्चों, ट्रायंगल डीसीई क्या वो आइसोसेलेस ट्रायंगल है? अरे बोलो हाँ है ना, क्या ये आइसोसेलेस ट्रायंगल है? आप कहोगे हाँ सर, क्योंकि इसकी दो साइड बराबर है। अच्छा, आइसोसेलेस ट्रायंगल की खासियत क्या होती है आप सभी को पता होगी। अगर मैं इस वर्टेक्स से ड्रॉप कर दूं एक परपेंडिकुलर, क्या ड्रॉप कर दूं? परपेंडिकुलर ड्रॉप कर दूं 90 डिग्री, ठीक बच्चों, तो पक्का ये इसको क्या करेगा? अरे भाई साहब बाइसेक्ट कर देगा सामने वाली साइड को। आइसोसेलेस ट्रायंगल की खासियत होती है जो दो साइड इक्वल होती हैं, जब वहां से ड्रॉप करते हो परपेंडिकुलर तो सामने वाली साइड को बाइसेक्ट कर देता है। क्या करता है? बाइसेक्ट। और ये जो ऊपर वाला एंगल होता है ना, इसको भी वो बाइसेक्ट करता है। ये भी खासियत है समद्विबाहु त्रिभुज की। वर्टेक्स वाले एंगल को भी दो बराबर भाग में बांटता है और सामने वाली साइड को भी दो बराबर भाग में बांटता है। समद्विबाहु त्रिभुज में ऐसा होता है, ठीक है। अब सुनो, बताओ बेटा ये पूरा एंगल क्या था? अभी आपने सीखा था, कहां सीखा था? ये देखो, ये पूरा एंगल क्या था? 120। ये पूरा एंगल क्या था? 120। तो आधा क्या होगा? आधा होगा 60। तो बेटा ये 60 होगा और ये भी क्या होगा? 60 होगा। क्या सबको बात समझ में आ रही है? मैं बार बार कह रहा हूं, एकदम बेसिक से पढ़ो तभी चीजें समझ में आती है। geometry में पूरा आपको समझना पड़ता है, ठीक है भाई। चलो तो अब सुनो ध्यान से, मान लेते हैं ये पॉइंट आपका क्या है, ये पॉइंट एम है, ये पॉइंट क्या है बताओ? एम है। अच्छा ये एंगल 60 है, मतलब ये वाला जो एंगल आपका है इधर से यहां तक, ये एंगल जो है ये क्या है? 60 आ गया, ठीक। बी तो देखो, डी एम सी आपका राइट एंगल ट्रायंगल है, तो मैं लिखा राइट एंगल ट्रायंगल, क्या बताओ यहां से? D M C. अच्छा किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल में आप क्या लगा सकते हो बताओ? एक तो लगा सकते हो पाइथागोरस, या लगा सकते हो साइन कॉस टेन कॉट, ये सब लगा सकते हो, ठीक है। तो लगाते हैं, थोड़ा दिमाग चलाते हैं कि क्या कहानी बन सकती है। अच्छा बताओ, अगर मैं यहां से लगा दूं साइन 60 डिग्री, इस वाले ट्रायंगल के अंदर लगा दूं साइन 60 डिग्री या साइन थीटा, तो बताओ सभी लोग भाई साइन थीटा बराबर हमेशा क्या होता है? परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस। तो इसके सामने क्या है? परपेंडिकुलर है, तो परपेंडिकुलर मतलब क्या हो गया? सीएम। भाई एंगल के सामने हमेशा क्या होता है? परपेंडिकुलर, सीएम। तो एंगल के सामने क्या हो गया? परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस, तो हाइपोटेनियस क्या हो गया? ये सीडी, ठीक है। अच्छा सीडी की लंबाई क्या है? ए है, ठीक है। तो साइन 60 बच्चों क्या होता है? ये होता है root three by two, A से मल्टीप्लाई कर दो, बराबर क्या आ गया सीएम। तो आपने यहां से सीएम की लंबाई निकाल ली, लेकिन आप जानते हो कि सीएम जो है वो सीई का आधा है, बोलो हाँ या ना, ठीक है। तो यहां से अगर मैं सीई का मान निकालना चाहूं तो सीई का मान क्या हो जाएगा, दूना हो जाएगा सीएम का, बोलो हाँ या ना, दूना हो जाएगा सीएम का। तो आप लिखोगे दूना किसका बताओ, यहां सॉल्व कर दो तो आ जाएगा ए रूट थ्री और बाई क्या बताओ टू, तो टू और टू कैंसिल हो गया और यहां से क्या आ गया ए रूट क्या बताओ थ्री। अगर बात समझ में आ गई है तो फटाफट कमेंट कर दो। सीई की जो लंबाई है आपका शॉर्टेड डायगोनल बच्चों वो ए रूट थ्री आ गया है। हाँ भाई सभी लोग फटाफट कमेंट कर दो। ऋतिक बेटा प्रैक्टिस करो, कंसेप्ट सीखो, मेहनत करो और कोई चक्कर नहीं है, ठीक है। फटाफट कमेंट कर दो अगर बात समझ में आ गई है कि जो शॉर्टेड डायगोनल होती है उसकी लंबाई क्या होती है, ए रूट थ्री। सभी लोग फटाफट कमेंट कर दीजिए अगर बात समझ में आ रही है तो। अगर बात समझ में आ रही है फटाफट कमेंट क्लियर कर दो। शशांक पांडे करें एकदम क्लियर हो गया सर, ठीक है, बहुत बढ़िया। अच्छा एक तरीका तो आपके सामने ये है, ठीक है, लेकिन मैं आपको कहता हूं कि geometry बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आप cds की तैयारी कर रहे हो, एसएससी कर रहे हो, किसी भी एग्जाम कर रहे हो, geometry और मेंसुरेशन का वेटेज अच्छा खासा है। बात समझ में आ रही है, ठीक है। अब सुनो, अगर वेटेज अच्छा खासा है तो आपको डेप्थ में चीजों को सीखना पड़ेगा, गहराई में जाना पड़ेगा, ठीक है। अच्छा एक तरीका तो हमने निकाल लिया कि भाई सीई का मान ए रूट थ्री है, क्या और कोई तरीका है जिससे सोचा जा सके कि सीई का मान क्या होगा? आप कहोगे हाँ सर बिल्कुल तरीका है। कैसे? देखो इसको मिटा रहा हूं यहां से, ठीक है बच्चों ध्यान सुनना कि दूसरा तरीका क्या है, दूसरा तरीका क्या है, इसको मैं हटा रहा हूं यहां से, ठीक है। हम लोग निकालना चाह रहे हैं कि और किसी तरीके से क्या इसकी वैल्यू आ सकती है। मैं कहूंगा हां आ सकती है। कैसे आ सकती है? कल बच्चों मैंने पढ़ाया था आपको कोसाइन रूल, अगर आपको याद आ रहा हो कल मैंने क्या पढ़ाया था, कोसाइन रूल। क्या पढ़ाया था? कोसाइन रूल, ठीक है। तो देखो कैसे करोगे, कोसाइन रूल से भी आप निकाल सकते हो बिना ये सब खींचे। ये एंगल क्या है? ये एंगल 120 डिग्री है। ये एंगल क्या है बताओ? 120 डिग्री है। हमें सीई की लंबाई निकालनी है, मान लेते हैं ये लंबाई एक्स है, मान लेते हैं ये लंबाई एक्स है। तो कल मैंने आपको पढ़ाया था कोसाइन रूल, बेटा वो क्या कहता था? वो कहता है इसका स्क्वायर, ध्यान सुनना ठीक है, इसका स्क्वायर बराबर क्या होगा बताओ? इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर माइनस टू इंटू दोनों का product cos of this angle. या इसको ऐसे कर सकते हो, लगा दो कोसाइन रूल ऐसे उठा के कि cos of 120, cos of 120 याद आया, कॉस ऑफ मान लो डी, ठीक है। तो कॉस ऑफ डी जो होगा क्या होगा, इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर माइनस इसका स्क्वायर। तो आप लिखेंगे यहां से A square plus A square और माइनस क्या बताओ एक्स स्क्वायर, ठीक है, डिवाइड बाई क्या होगा टू टाइम्स दोनों का प्रोडक्ट। तो यहां से क्या आ जाएगा टू टाइम्स ऑफ क्या बताओ ए स्क्वायर। अरे याद है कोसाइन रूल, कल ही पढ़ाया था, अब देखो उसका यूज करना स्टार्ट कर रहे हैं कोसाइन रूल का। कितनी मजेदार बातें सीखो, इसलिए कहता हूं हर क्लास को करो।
ठीक है। अच्छा कॉस 120 क्या होगा, तो इसको मैं लिख सकता हूं ऐसे कॉस 120 डिग्री, इसे बच्चों हम लोग कह सकते हैं कॉस 90 डिग्री और प्लस क्या बताओ थीटा वाले फॉर्मूले से, थीटा का मान क्या हो जाएगा 30 डिग्री। ट्रिग्नोमेट्री सभी लोग पढ़े हो, तो कॉस 120 को हम लिख सकते हैं कॉस 90 प्लस क्या बताओ 30 डिग्री। अच्छा कॉस 90 प्लस थीटा क्या बनेगा, अरे सेकेंड क्वाड्रेंट में जाएगा बच्चों, तो ये क्या आ जाएगा, क्या आएगा ये माइनस ऑफ साइन थीटा, क्योंकि सेकेंड क्वाड्रेंट में कौन कौन पॉजिटिव होता है, साइन और कॉसेक, ठीक है। So minus of sine theta और थीटा का मान कितना है 30 डिग्री, थीटा का मान कितना आ गया होता है यहां से 30 डिग्री, तो यहां लिख देते हैं माइनस साइन क्या होता है आ जाएगा 30 डिग्री। देखते हैं क्या बनने वाला है, कोशिश कर रहे हैं हम लोग, ठीक है। तो माइनस साइन 30, साइन 30 क्या होता है वन बाई टू, तो आ जाएगा माइनस वन बाई टू। तो यहां इसकी वैल्यू आ चुकी है माइनस वन बाई टू बराबर ऊपर क्या है A square plus A square, ये हो गया two A square minus X square और डिवाइड बाई यहां क्या है टू ए स्क्वायर। तो ये भाई साहब तो कैंसिल हो गए, मल्टीप्लाई कर दो, तो यहां से हो गया माइनस ए स्क्वायर बराबर टू ए स्क्वायर और माइनस क्या बताओ एक्स स्क्वायर, इसको इधर इसको इधर भेज दो, तो बच्चों यहां से आ जाएगा एक्स स्क्वायर बराबर क्या जोड़ के आ जाएगा थ्री ए स्क्वायर, तो एक्स का मान क्या आ जाएगा, दोनों साइड रूट ले लो तो आ गया ए रूट थ्री। अरे बोलो कुछ दिमाग के अंदर बात जा रही है नहीं जा रही है? चीजों को बार बार कहता हूं, गहराई में सीखिए समझिए, तभी आपका बेड़ा पार होने वाला है। अगर आप ऊपर ऊपर करके चले जाओगे एग्जाम में कि मैं रट लूंगा, मैं शॉर्टकट याद कर लूंगा, तो स्टैम्प पेपर पे लिख लो, तुम्हें फेल होने से कोई रोक नहीं पाएगा, ठीक है। इसलिए कहता हूं चीजों को गहराई में सीखिए, समझिए, हर चीज के डेप्थ में जाइए, तभी चीजें आपको क्लियर होंगी। तो क्या बात समझ में आ गई भाई साहब, ये ए रूट थ्री क्यों हो जाता है, कैसे हो जाता है, क्या सबको ये क्लियर है? ठीक है भाई, क्या सबको ये क्लियर है? तो फटाफट कमेंट कर दो फास्ट, ठीक है। सभी लोग फटाफट कमेंट कर दीजिए अगर क्लियर है, समझ में आ गया है तो। आप चाहे उसको आइसोसेलेस ट्रायंगल की प्रॉपर्टी यूज कर लीजिए या अपने यहाँ पे कोसाइन रूल यूज कर लीजिए, कहीं से भी कर लीजिए। हाँ कर लो बेटा, कोई बात नहीं अभिषेक, ठीक है। वो 30 60 90 वास्तव में ट्रिग्नोमेट्री की ही बात करते हैं हम लोग, ठीक है। वो 30 60 90 कोई अलग कंसेप्ट नहीं है, वो ट्रिग्नोमेट्री वाला जैसा है, ठीक है। चलो अच्छा, अब आगे बढ़ते हैं, ध्यान समझिएगा, ठीक है। ये बात सबको समझ में आ गई, ठीक है, वेरी गुड, आ जाओ। अब देखो नेक्स्ट पॉइंट क्या क्या आता है बच्चों, नेक्स्ट पॉइंट, ठीक है, एकदम आराम समझना तभी मजा आएगा। अगर कोई भी आपको दिया गया है इस तरह से, मान लो वही अपना हेक्सागन, रेगुलर हेक्सागन, ठीक है, चलिए, तो ये क्या होता है आपका, ये है आपका रेगुलर क्या बताओ हेक्सागन, ठीक है, एक मिनट, ये क्या बताओ रेगुलर हेक्सागन है। So this point is A, this point is B, and this point is C, this point is D, this point is E and this point is F, ठीक है। तो A B C D E F समझ में आया सबको, कंफर्म है, ठीक है। तो A B C D E F एक रेगुलर हेक्सागन है, ऐसा आपसे कहा गया। तो ये लंबाई क्या है, ए है, ये लंबाई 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 ए है, ठीक है। अब एक काम करो आप, चलो बच्चों, सी से एफ को मिला दो, सी से एफ को मिला दो, ठीक है। अगर सी से आपने एफ को मिलाया तो आप लॉजिकली देखोगे बच्चों कि ये दो पार्ट में ब्रेक हो गया। क्या हो गया, दो पार्ट में ब्रेक हो गया। आप कहोगे हाँ सर दो पार्ट में ब्रेक हो गया, ठीक है। अब देखो A B C F, A B C F या डी ई एफ सी बच्चों ये क्या है, सुनो ध्यान से, बहुत मजा आएगा आपको, बहुत चीजें सीखोगे, ठीक है। ए बी, इधर से लिखता हूं, ए बी सी एफ, ठीक है। तो ये ए बी सी एफ बताओ क्या, अगर तुम इसको पहचान पा रहे हो बेटा, ये है आइसोसेलेस, ये क्या है आइसोसेलेस, और यहां से क्या बताओ ट्रेपेजियम, ये क्या है आइसोसेलेस ट्रेपेजियम है, ध्यान रखना, ठीक है। समद्विबाहु समलंब चतुर्भुज आइसोसेलेस ट्रेपेजियम, ठीक है। ऐसे ही सी डी ई एफ, ठीक है, ध्यान सुनना यहां से, सी डी ई एफ ये भी क्या है बताओ, ये भी है आइसोसेलेस ट्रेपेजियम, ये भी क्या बताओ आइसोसेलेस, बताइए यहां से क्या बताओ ट्रेपेजियम, हिंदी में कहते हैं समद्विबाहु समलंब चतुर्भुज। आइसोसेलेस ट्रेपेजियम क्या होता है भाई, आमने सामने साइड्स तो पहले पैरेलल होती हैं, वो तो एक सेट ऑफ साइड पैरेलल होगी ही होगी। दूसरा क्या होगा भैया, जो नॉन पैरेलल साइड्स हैं वो आपस में इक्वल होती हैं, तो ठीक है बिल्कुल इक्वल है, ठीक है। वैसे यहां देख लो आमने सामने साइड्स पैरेलल है, बिल्कुल पैरेलल है, ठीक है, और ये बराबर है। तो क्या सबको ये लॉजिक क्लियर है? सभी लोग फटाफट कमेंट कर दो, क्या ये लॉजिक क्लियर है? सबसे पहली बात, ठीक है, या आपने अगर एफ से सी को मिला दिया या आपने बी से ई को मिला दिया, कहीं मिला दो, ठीक है, मतलब जो लॉन्गर डायगोनल मिलाओगे तो आपको दो क्या मिल जाएंगे, आइसोसेलेस ट्रेपेजियम मिल जाएंगे। मैं थोड़ा हाईलाइट भी कर देता हूं उनको। तो ये पहला आपका आइसोसेलेस ट्रेपेजियम है, ठीक है, और ये आपका दूसरा आइसोसेलेस ट्रेपेजियम है। देख लो क्या क्या चीजें इसके अंदर बनती हैं, बहुत मजेदार चीजें हैं, सीखते जाओ मजा आएगा। बात समझ में आई सबको आसान से, ठीक है। तो भैया ये भी आइसोसेलेस है, ये भी आइसोसेलेस। अब देखो क्या क्या बन रहा है, बहुत मजेदार, आपको मजा आएगा, ठीक है। पहला पॉइंट कि भाई अगर आपने किसी भी लॉन्गर डायगोनल को खींच दिया तो जो हमारा क्या होता है रेगुलर हेक्सागन, वो दो आइसोसेलेस ट्रेपेजियम में ब्रेक हो जाता है। अच्छा, दोनों डिक्टो सेम होते हैं, दोनों डिक्टो सेम होते हैं, तो यहां से एक पॉइंट ये भी लिखा जा सकता है कि एरिया ऑफ क्या बताओ isosceles trapezium A B C F, A B क्या बताओ सी एफ बराबर क्या होगा एरिया ऑफ आइसोसेलेस ट्रेपेजियम क्या बताओ यहां से सी डी ई क्या बताओ एफ। बात समझ में आ रही है भाई, दोनों डिक्टो बराबर है। अब दो चीज अब डिक्टो बराबर होती है तो उनका एरिया भी क्या होता है बताओ, अरे बराबर होता है। अगर बात क्लियर है तो सभी लोग फटाफट कमेंट कर दो।
<laughs> पांडे जी बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। ठीक है भाई, सबको क्लियर है, फटाफट कमेंट कर दो, ठीक है। अच्छा अब देखो आगे चलते हैं थोड़ा सा, और क्या क्या इसके अंदर बनता है, बहुत मजा आपको आएगा, सुनते जाओ क्या क्या चीजें बनती है। अच्छा ये देखो आप बना रहे हो एक रेगुलर हेक्सागन, एक दो तीन, यहां क्या बताओ चार, यहां क्या बताओ पांच, और यहां क्या बताओ छह। ठीक है, सुनो ध्यान से। चलो तो ये आपका ए है, ये आपका क्या बताओ बी है, ये आपका सी है, ये आपका डी है, ये आपका ई है, और ये बताओ क्या आपका एफ है। समझ रहे हो, A B C D E F, hexagon है, ठीक है। अब आप क्या कहोगे, आप कहोगे सर ऐसा है ना कि मैं जो है सारे लॉन्गर डायगोनल को मिलाना चाह रहा हूं। मैं कहूं मिला लो भाई, आपने इसको मिला दिया, ठीक है, ये भी आपका लॉन्गर डायगोनल है, इसको मिला दिया, ठीक है, और ये भी लॉन्गर डायगोनल है, इसको भी आपने यहां से मिला दिया, ठीक है, यहां से आपने मिला दिया, सबसे पहली बात, ठीक। अच्छा एक बात यहां बच्चों और सीख लो, जब लॉन्गर डायगोनल को आप मिलाते हो, जब लॉन्गर डायगोनल को मिलाते हो तो हमेशा देखो क्या है, ये फिगर सिमेट्रिक, ये इसके बराबर है, डिक्टो बराबर है। तो अगर ये डिक्टो बराबर है तो इसका मतलब यहां से जो एंगल बाइसेक्ट किए होंगे वो लोग, मतलब एंगल जो कट किए होंगे वो भी बराबर रहा होगा। पूरा होता है 120, तो ये एंगल क्या आएगा 60, ये एंगल भी आएगा 60। इधर से बच्चों ये जो एंगल है, ये जो एंगल है, ये कितना होगा 60, और ये भी कितना होगा 60। इस बात को ध्यान रखिएगा भाई, दो डिक्टो फिगर ऐसे जोड़े गए हैं, पूरा एंगल 120 है तो हाफ हाफ होंगे क्योंकि बिल्कुल सेम है वो। बात समझ में आ रही, ठीक है। अब इसका यूज हम लोग यहां करने वाले हैं, वो बात मैंने क्यों बताई, उसका यूज यहां करने वाले हैं। कैसे, देखो बेटा, ये जो एंगल है ना, ये तो 60 डिग्री है, अभी प्रूफ किए थे, ये एंगल भी 60 डिग्री है, ऐसे सेम कहानी यहां से ये भी 60 है और ये भी 60 है, ये क्या है बताओ, ये भी 60 है, ठीक है, और ये भी क्या आया है, 60 आया है सिमेट्री की वजह से। ये क्या आया है, 60 आया बच्चों, ये भी क्या आया है, 60 आया है। ये आपका क्या आया है, 60 आया है, ये क्या होता है, 60 आया है। इधर से ये क्या आया है, 60 डिग्री, और ये भी क्या आया है, 60 डिग्री। अब सुनो मुद्दे की बात बेटा, मुद्दे की बात तो ये है कि अगर किसी भी ट्रायंगल में दो एंगल 60 हैं तो तीसरे को 60 होना ही पड़ेगा, क्योंकि सबका सम क्या होता है, 180 होता है। बोलो हाँ या ना, ठीक है। ये 60 है, ये 60 है, बताओ क्या ये भी 60 होगा, आप कहोगे हाँ। ये भी 60 होगा, आप कहोगे हाँ। ये भी 60 होगा, आप कहोगे हाँ। इधर भी 60 होगा और इधर भी 60 होगा। तो इसका मतलब ये भी इक्विलेटरल ट्रायंगल, ये सारे के सारे इक्विलेटरल ट्रायंगल बन गए। और मजे की बात थी कि अगर ये साइड ए है, ठीक है, तो ये साइड सारी ए थी पहले से आप जानते हो, रेगुलर हेक्सागन है, रेगुलर क्या बताओ हेक्सागन है, बोलो हाँ या ना। ये क्या बताओ रेगुलर हेक्सागन हो गया, इधर से इधर से ये हो गया ए, बात समझ रहे हो, ठीक है। अगर देखो ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है तो अगर ये ए है तो ये भी तो ए होगा, ये भी ए होगा, इधर से ये ए, ये भी ए, ये ए, ये भी ए, बात समझ गए ध्यान से, ठीक है। तो इसका मतलब मैं कह सकता हूं कि रेगुलर हेक्सागन, बात समझना, रेगुलर जो हेक्सागन है बच्चों, जैसे आपने सीखा था कि ये दो आइसोसेलेस, क्या बताओ, ट्रेपेजियम का जोड़ होता है, वैसे मैं कह सकता हूं बच्चों कोई भी रेगुलर हेक्सागन क्या होता है, सिक्स इक्विलेटरल ट्रायंगल का सम होता है, सिक्स इक्विलेटरल ट्रायंगल का सम होता है। क्या इस बात से आप लोग सहमत हैं? ठीक है, जल्दी बोलो। कोई भी आपका क्या बताओ रेगुलर हेक्सागन बेटा छह इक्विलेटरल ट्रायंगल को जोड़कर बनाया जाता है, जहां पर साइड उसकी ए होती है। क्या सभी को यह बात समझ में आ रही है? तो फटाफट कमेंट कर दो। दो आइसोसेलेस ट्रेपेजियम को जोड़ने पर भी रेगुलर हेक्सागन बन जाता है उस केस में, ठीक है। और यहां क्या बताओ कि भैया छह इक्विलेटरल ट्रायंगल को जोड़ोगे, ठीक है, तो क्या होगा बताओ, उन सभी का सम करने पे आपको रेगुलर हेक्सागन मिलेगा। चीजों को सीखते जाओ, सीखते जाओ, बहुत मजा आएगा। अब यहां से एक बहुत मजेदार बात समझ में आपको आनी चाहिए कि अगर मैं पूछता हूं एरिया ऑफ रेगुलर हेक्सागन, ध्यान सुनना, एरिया ऑफ रेगुलर हेक्सागन, ठीक है, किसी नियमित षष्ठभुज का क्या पूछा जाए क्षेत्रफल, तो क्या आप आराम से सोच सकते हो। आपने कहा भाई साहब कि छह इक्विलेटरल ट्रायंगल को जोड़ के पूरा फिगर बना है, और किसी भी इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया क्या होता है, root three by four side का स्क्वायर, साइड क्या है ए, तो बच्चों ये हो गया ए स्क्वायर। तो ये बन गया आपका सिंपल सा एरिया का फॉर्मूला। चीजों को समझते जाओ, समझते जाओ। एक बड़ी मजेदार पॉइंट आपको यहां से और दिखा होगा, क्या दिखा होगा आपने बेटा शॉर्टर डायगोनल तो प्रूव कर लिया था, यहां से देखो शॉर्टर डायगोनल प्रूव कर लिया था आपने, लेकिन जो लॉन्गर डायगोनल था, यहां से मैं दिखाता हूं आपको, जो लॉन्गर डायगोनल था जिसे मैं बार बार कह रहा था टू ए आएगा, अब यहां से उस बात को आप प्रूव कर सकते हो कि जो लॉन्गर डायगोनल है बीई, ठीक है, या कोई भी उठा लो लॉन्गर डायगोनल, क्या आपको अब समझ में आ रहा है कि लॉन्गर डायगोनल, ठीक है, जो यहां से बीई है या कोई भी है, ठीक है, क्या बच्चों वो जोड़कर ए प्लस ए मतलब वो टू ए आएगा। ए रूट थ्री तो आप समझ चुके थे, टू ए मैंने प्रूफ नहीं किया था, क्या अब समझ गए कि टू ए कैसे आया था? अब नहीं भूलोगे, बोलो हाँ या ना। और यहां से बहुत चीजें आपको समझ में आएंगी, इस बात को ध्यान रखना भाई, ठीक है। लेकिन हर चीज दिमाग के अंदर सेट होगी तभी, रटोगे तो कोई फायदा नहीं है, दस दिन बाद भूल जाओगे, समझोगे तो आपको याद करने का, सोचने का बहुत अच्छा जरिया मिलेगा, समझ में आएगा। सभी लोग फटाफट कमेंट कर दो अगर क्लियर है, बात समझ में आ रही है तो फटाफट यस सर लिखते जाइए। अच्छा, कितने लोगों को पढ़ने में मजा आ रहा है? मैंने ट्रिग्नोमेट्री की पंद्रह क्लास सीरीज स्टार्ट की थी, पूरी खत्म हो गई आपकी। अभी चल रही geometry की इंपॉर्टेंट कंसेप्ट और प्रैक्टिस सीरीज चल रही है, ठीक है। क्या आपको मजा आ रहा है? कुछ नई चीजें सीखने को मिल रही हैं? अगर मजा आ रहा है तो एक बार यस सर लिख दो, ठीक है, सभी लोग फटाफट, अगर आपको मजा आ रहा है तो यस सर लिखते हुए चलिए, क्योंकि कंसेप्ट जानना बहुत जरूरी है, फिर क्वेश्चन तो आप आराम से सीख लोगे, लेकिन पहले कंसेप्ट सीखो।
सभी लोग फटाफट कमेंट कर दिए भाई, फास्ट। चलो, तो आपने सीखा भैया कि अगर मैं ऐसे मिला दूंगा तो दो बन जाएंगे आइसोसेलेस ट्रेपेजियम, अगर मैं ऐसे मिला दूंगा तो छह बन जाएंगे क्या बताओ, इक्विलैटरल ट्रायंगल। और वहां से कुछ बातें आपको क्लियर हुई। अब एक बहुत मजेदार बात सुन लो बच्चों, एक मजेदार बात और सुनो। देखो क्या क्या चीजें यहां बन रही हैं। अगर एक रेगुलर हेक्सागन आपको ऐसे बना रहा हूं मैं, रेगुलर क्या बताओ हेक्सागन बना दिया, ठीक है, यहां से यहां मिला दो, और क्या बताओ यहां से यहां और यहां से यहां मिला दो, ठीक है बच्चों। तो ये क्या होता है आपका, ये है आपका रेगुलर क्या बताओ हेक्सागन। बात को समझो, ये क्या बताओ रेगुलर हेक्सागन है। तो ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट आपका बी है, ये पॉइंट आपका सी है, ये पॉइंट आपका डी है, ये पॉइंट आपका ई है और ये पॉइंट क्या होता है एफ है, ठीक। इसका सेंटर यहीं कहीं होगा, बीच में कहीं सेंटर होगा इसका, ठीक है। अब सुनो मुद्दे की बात, आपको बहुत मजा आने वाला है, ठीक है। एक काम करो, इसको ना यहां से यहां मिला दो, यहां से यहां। अच्छा ये साइड क्या है, ए है, ठीक है, ये साइड ए है, रेगुलर हेक्सागन है, ये साइड भी ए है, देखते जाओ मजा आएगा। ये भी ए है, ठीक है, ये भी क्या होता है आपका ए ही है, और ये क्या होता है ए है। सुनो आराम से, बहुत मजा आएगा। और ये भी क्या बताओ ए है, ठीक। अच्छा तो आपने कहा यहां से मिला दो, सेंटर क्या है उसका ओ मान लो, ठीक है, बाद में यहां मिला दिया आपने। अच्छा बताओ, जब सेंटर से मिलाते थे तो अभी आपने सीखा था सेंटर से मिलाओगे वो लंबाई भी ए ही आएगी, तो मैं कहा ठीक है, तो ये लंबाई ए है तो ये लंबाई भी ए है। अब मैंने कहा अब इसको यहां से बी को मिला दो, बी से मिला दो, ठीक है, तो ये भी क्या है, ये भी आपका ए ही है, ये भी आपका ए ही है, ठीक है। एक काम और करो, इसको यहां से यहां दो, कितना मजा आएगा, इसको यहां से यहां मिला दो, ये भी आपका ए ही है। बात समझ में आ रही है? अच्छा अगर आप ध्यान से देख पा रहे हो ये ए, ये ए, ये ए, ये ए, तो ये क्या बन गया बताओ, ये बन गया रोम्बस, ठीक है। तो इसका मतलब मैं कह सकता हूं कि रेगुलर हेक्सागन जो है, थोड़ा विजुलाइज करो बहुत मजा आएगा बच्चों ध्यान सुनना, रेगुलर हेक्सागन जो है आप कह सकते हैं this is the combination of, combination of, ठीक है, क्या बताओ, थ्री रोम्बस। भैया तीन रोम्बस को जब जोड़ दोगे तो पक्का आपका क्या बन जाएगा, एक रेगुलर हेक्सागन बन जाएगा। अब सुनो मजे की बात, मजे की बात क्या है, अब बात आती है भैया एंगल एंगल कितने हैं, थोड़ा खुराफात की जाए, एंगल एंगल कितने हैं। अच्छा ये एंगल तो आप पहले से जानते हो भैया, ये एंगल तो 120 है, ठीक है। अच्छा ये पूरा 120 था, बट आप जानते हो सेंटर से मिलाते हो तो हाफ हाफ होता है, 60 60, तो ये कितना है 60, चाहो तो चेक कर लो, देखो यहां से 60 था, ठीक है। चलो तो 120 है, ये 60 है। अच्छा रोम्बस में आमने सामने बराबर होता है, या वैसे छोड़ो, अगर ये 60 है तो ये भी तो 60 होगा, इधर से भी 60 वाला होगा, ठीक है। तो 60 60 120 120 240, तो पक्का ये क्या आएगा, ये भी आएगा 120 डिग्री, ये भी क्या आएगा बताओ 120 डिग्री। अरे बोलो हां या ना, सभी लोग फटाफट जल्दी बोलिए फटाफट, क्या बातें समझ में आ रही हैं कि एंगल कितना होगा यहां पर, ये रोम्बस कैसे बना है, ठीक है।
जल्दी बोलो बेटा। अच्छा आपने एक बात और भी पढ़ी होगी, अगर आपने पढ़ा होगा geometry, कि बच्चों अगर रोम्बस के डायगोनल्स को आप मिला देते हो, रोम्बस के डायगोनल्स को आप क्या करते हो, मिला देते हो, ठीक है, तो यहाँ पर जो एंगल बनता है वो क्या बनता है हमेशा 90 डिग्री, ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। जल्दी बोलो। अरे वैसे भी सोच सकते हो, अगर ये देखो रोम्बस में जो डायगोनल्स होते हैं वो एंगल को बाइसेक्ट करते हैं, अगर ये पूरा 60 दिया गया है तो पक्का ये एंगल क्या होगा, ये तो 30 होगा। ये पूरा 120 था तो ये एंगल क्या होगा, 60 होगा, 60 30 90, तो इसका 90 होना कंफर्म हो गया। बात समझ में आ रही है, कुछ सोच पा रहे हो अच्छा खासा? हम्म, तो सोचो गहराई में जा जाके, मजा आएगा आपको। चीजों को एकदम आराम समझिए तभी आपको मजा आने वाला है, ठीक है। कंडीशन अप्लाई कि आप डेप्थ में पढ़ना चाहते हैं, आप सीखना चाहते हैं, that's the main thing. अगर आप ऊपर ऊपर वाले हैं, शॉर्टकट वाले हैं, तो हमारी क्लास में आने का कोई फायदा नहीं है आपके लिए, ठीक है। ऊपर ऊपर वाले हैं तो जाइए, ऊपर ऊपर देखते रहिए, ठीक है भाई। बात समझ में आ गई, कंफर्म है, ठीक है। ये सारी बातें मैंने आपको पढ़ा दी, कुछ बातें मैं और समझाना चाहूँगा आपको यहां पर। चलिए ठीक है बच्चों, क्या सबको यहां तक क्लियर है? फटाफट कमेंट कर दो, I hope यहां तक क्लियर है। मूव करते हैं आगे की ओर, मूव करते हैं आगे की ओर। देखो बच्चों ध्यान से, ठीक है। मैंने कहा एक बनाओ हेक्सागन, ठीक है, बनाते हैं हेक्सागन फिर दोबारा से, हेक्सागन ही पढ़ लेना, बहुत बनाना पड़ेगा, ठीक है। ये है आपका क्या बताओ हेक्सागन, इसमें साइड कितनी बताओ, छह है, एक दो तीन चार पांच छह, यहां से यहां मिला दिया आपने, ठीक है। सुनो, ये पॉइंट हो गया, यहां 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 ये पॉइंट, यहां ये पॉइंट, ठीक। ये पॉइंट आपका क्या बताओ पी है, ये क्यू है, कुछ भी मान लो, P Q R S T, और यहां क्या बताओ U, P Q R S T U, ठीक है। अच्छा सुनो आगे की बात, मुद्दे की बात क्या है। मुद्दे की बात यह है बच्चों कि अगर, अगर मैं इसको यहां से मिला दूं ऐसे, आपको ठीक है सर मिला लो, क्या दिक्कत है, ठीक। इसको यहां से यहां मिला दूं, आप कहोगे हां सर मिला लो, ठीक है। और इसको यहां से यहां मिला दूं, आप कहोगे मिला लो, ठीक है। अच्छा, तो मैंने क्या किया, इसको मिलाया, इसको मिलाया, इसको, मतलब एक एक वर्टेक्स छोड़ के मिलाता गया। देखो इसको छोड़ा इसे लिया, इसे छोड़ा इसे लिया और मिला दिया, ठीक। अगर मैं आपसे पूछूं, और छोटा सा क्वेश्चन, आपको मजा आएगा, area of triangle, area of triangle PTR, area of triangle PTR upon area of triangle बताओ एबीसी कितना होगा। देखता हूं कौन आंसर करेगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन है और सोच सकते हो आप सभी लोग। फटाफट सभी लोग फटाफट कमेंट कर दो अगर क्लियर है तो, ठीक है। बताओ भाई, area of triangle PTR upon area of triangle ABC क्या होगा, जहां पी क्यू आर एस जो भी है आपका बच्चों हेक्सागन है, रेगुलर हेक्सागन है। ये ए है, ये भी ए है, ये आपका क्या बताओ ए है, ये क्या बताओ ये भी आपका ए ही है, ये क्या बताओ आपका ये भी ए ही है, और ये क्या बताओ ये भी आपका ए ही है, ठीक है। बताओ फटाक से, <laughs> पांडे जी सही है। हाँ भाई जल्दी बताओ फटाक से क्या आंसर आएगा, ठीक है। अब देखो इसको करने के बहुत तरीके हैं, इसको करने के बहुत तरीके हैं, ठीक है। मैं बताता हूं पहले लॉजिकल तरीका और फिर समझा दूंगा थोड़ा और फास्ट कैसे सोच सकते हो, तरीके सारे जानो। अच्छा मुझे बताओ, अगर ये ए है, ये ए है बच्चों, तो क्या ये ए रूट थ्री होगा? आप कहोगे कैसे भैया, ये क्या है बताओ ध्यान से। अरे आप क्या कहोगे? अच्छा एरिया ऑफ ट्रायंगल एबीसी में लिख दिया है, थोड़ा गड़बड़ कर दिया मैंने, एक मिनट रुकना बच्चों, ठीक है। जो मैंने आपसे पूछा है ये नहीं, ठीक है, मैं पूछना चाह रहा था एरिया ऑफ टोटल, ठीक है, एरिया ऑफ क्या बताओ, टोटल, एरिया ऑफ क्या बताओ, हेक्सागन लिख सकता हूं मैं, एरिया ऑफ क्या बताओ, हेक्सागन, ठीक है, दोबारा लिखता हूं, यहाँ पूछने में थोड़ा मैंने गड़बड़ी कर दी बच्चों, ठीक है। एरिया ऑफ ट्रायंगल पीटीआर से मुझे पूछना था एरिया ऑफ क्या बताओ, पूरा हेक्सागन, ठीक है, एरिया ऑफ क्या बताओ, हेक्सागन कितना होगा, ठीक है, दिस वाज द क्वेश्चन. हाँ बिल्कुल, बहुत अच्छे, ठीक है। तो अच्छा अगर ये ए रूट थ्री है, समझ चुके हो, शॉर्टर डायगोनल, ये भी क्या होगा, ये भी ए रूट थ्री होगा, इधर से सेम चीज है, ठीक है, इधर से ये भी क्या होगा, ये भी ए रूट थ्री ही होगा। बोलो हाँ या ना? आप कहोगे हाँ सर, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है, सिंपल। अच्छा अच्छा एक बात बताओ, अगर ये ए रूट थ्री, ये root three, A root three, तो बच्चों ये एंगल क्या आएगा, ये एंगल आ जाएगा साठ डिग्री, क्योंकि इक्विलेटरल ट्रायंगल बन चुका है, ये एंगल भी आ जाएगा साठ डिग्री, और ये एंगल भी क्या आ जाएगा बताओ यहां से साठ डिग्री। तो आप क्या करोगे, इस ट्रायंगल का एरिया कैसे निकालोगे? अरे क्या करोगे, root three by four side का स्क्वायर, तो area of triangle P T four क्या आएगा, रूट थ्री बाई फोर, क्या बताओ, साइड का स्क्वायर, तो साइड क्या है, ए रूट थ्री का क्या बताओ स्क्वायर। क्या सबको ये क्लियर है? पहले समझा रहा हूं बेस से और फिर कर देंगे फिगर ड्राइंग से सॉल्व कर देंगे, कोई बड़ी बात नहीं है, समझो पहले। तो root three by four side का स्क्वायर होता है किसी भी इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया, सिंपल है, आसान है, ठीक है। अच्छा हेक्सागन का एरिया क्या होगा? अरे हेक्सागन आप ये पढ़े थे, देखो बच्चों, किसी भी हेक्सागन का एरिया क्या होता है, six into root three by four A square. क्या सबको ये बात समझ में आती है? ठीक है, तो आप लिखेंगे यहां से सिक्स इंटू क्या बताओ रूट थ्री बाई फोर, और यहां से क्या बताओ A square, six into root three by four A square. बोलो हाँ या ना? आप कहोगे हाँ सर सही है। तो ये भाई साहब कट गए पूरा। इसका स्क्वायर क्या होगा, इसका स्क्वायर होगा थ्री ए स्क्वायर, और डिवाइड बाई नीचे क्या आ गया बताओ, सिक्स ए स्क्वायर। तो बच्चों कट कर दोगे तो वन बाई क्या आ जाएगा, टू। ठीक है, तो आंसर क्या आ गया, वन बाई टू। अब कई बच्चे इसको रट लेते हैं, अरे रटना नहीं है, अगर आप लॉजिक जानते हो तो कोई भी क्वेश्चन दिया जाए, कितना भी घुमाया जाए, आप उस बात को पकड़ लोगे, आप उस बात को पकड़ लोगे अगर बात समझ में आ रही है तो। सभी लोग फटाफट कमेंट कर दो अगर बात समझ में आ गई है तो, कैसे, क्यों, कहां। ये तो मैं समझाया बेसिक से, फिर समझाऊंगा कि और कैसे सोच सकते थे फास्ट।
बात समझ में आ गई सबको? क्लियर है, कंफर्म है? चलो आगे देखो ध्यान से आगे क्या होता है। अच्छा बच्चों ध्यान सुनना, अब एक काम और करते हैं, मैं ये सब हटा रहा हूं, ठीक है, सुनना ध्यान से कि इसको और कैसे सोचा जा सकता है और कैसे सोच सकते हैं, ठीक है, कि वन बाई टू होगा। अच्छा आपको एक कंसेप्ट पता होगा, सुनना ध्यान से, एक कंसेप्ट आप जानते हो कि बच्चों अगर कहीं पर भी ना कोई रोम्बस दिया गया हो, क्या दिया गया हो, रोम्बस, रोम्बस दिया गया हो, अगर आप इसके यहां से लाकर यहां मिला दोगे रोम्बस को, मतलब रोम्बस का डायगोनल आपने मिला दिया, तो बच्चों जो उनका एरिया होता है ना, एरिया मतलब ये ऊपर वाला एरिया, रोम्बस में ये ऊपर वाला एरिया, ठीक है, और आपका ये नीचे वाला एरिया, ये क्या बताओ नीचे वाला एरिया, ये हमेशा दोनों क्या होंगे, ये हमेशा दोनों क्या होंगे, बराबर होंगे, ये एरिया बराबर इसके होगा। बात समझ में आ रही? ठीक है, तो आप क्या करोगे देखो ध्यान से, कैसे करोगे सुनो, यहां लिया आपने मान लो इसका सेंटर, यहां क्या लिया तो आपने सेंटर ले लिया, ठीक है, आप कहोगे हां सर कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। अब सुनो, आप इसको यहां से यहां मिला दो और इसको यहां से यहां मिला दो, बताओ क्या एक रोम्बस बन गया? आप कहोगे हां। अच्छा रोम्बस में दोनों बराबर होते हैं, मैंने कहा ये वन है तो ये वन है, कोई दिक्कत तो नहीं है, बराबर एरिया, ठीक है। अच्छा यहां से मिला दो तो ये भी रोम्बस है और सारे रोम्बस बराबर होते हैं, ठीक है, ये भी एक रोम्बस है, ये भी एक रोम्बस है, इनका एरिया बराबर होगा इस प्रॉपर्टी से, तो ये वन है, ये भी वन है, रोम्बस है तो ये भी वन है, ये भी वन है। अच्छा अब चाहो देखो ध्यान से, अगर आपको ये रेशियो निकालना था तो अगर आप फॉर्मूला नहीं लगाना चाहते तो आप इमेजिन करके भी सॉल्व कर सकते थे। बताओ इस ट्रायंगल का area one plus one plus one कितना हो गया, थ्री, और टोटल कितना हो गया, दो, दो चार, दो छह, तो तीन बटे छह मतलब क्या आ गया, एक बटे दो। क्या सभी लोग बात को पकड़ लिए? जल्दी बोलो, क्या सभी लोग बात को पकड़ लिए, समझ गए? ठीक है, सभी लोग फटाफट कमेंट कर दो। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया अभिषेक। हाँ भाई, क्या सबको बात समझ में आ रही है? मैं चाहूँ इस फिगर को थोड़ा हाईलाइट भी करता हूं आप लोगों के समझने के लिए। ये देखिए, एक एरिया ये वाला रोम्बस के अंदर, ये वाला, ठीक है, और बच्चों दूसरा एरिया क्या बताओ, ये वाला, ठीक है, तो आपसे बराबर होंगे, ऐसे सारे हैं। हाँ भाई क्लियर है, कंफर्म है, फटाफट कमेंट कर दो। I hope clear है, समझ में आपको आ गया है, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं यहां तक, सिंपल है, ठीक है। अब इसके आगे भी इसमें कई बातें बच्चों बाकी हैं, ठीक है, हेक्सागन के अभी कई बातें बाकी, इसको हम लोग कब पढ़ेंगे, कल पढ़ेंगे। क्या सबको आज पढ़ने में मजा आया? तो कल मैं आपको पढ़ाऊंगा हेक्सागन के आगे वाला पार्ट और ऑक्टागन। ऑक्टागन से कई बार क्वेश्चन आ जाते हैं।
हाँ भाई, कल हम लोग क्या पढ़ेंगे? हेक्सागन में कई बातें बाकी अभी आपने यहां मिलाया है, अभी हो सकता है मैं इनके मिड पॉइंट्स को मिला दूं या मैं कई चीज मिला दूंगा, तो उसमें अच्छे अच्छे क्वेश्चन ही बनेंगे, वहां से लॉजिक क्लियर होगा। ठीक है भाई, तो I hope आज वाले कंसेप्ट का आप लोगों ने नोट कर लिया होगा, स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, बढ़िया नोट्स बना रहे होगे सभी लोग। ठीक है, बाकी कल इसके आगे का पार्ट और प्लस क्या पढ़ेंगे, ऑक्टागन। ठीक है, सब लोग कल आना मत भूलना दोपहर 12 बजे। तो क्या सबको मजा आ रहा है सीखने में? जल्दी बोलो सभी लोग, क्या सबको सीखने में मजा आ रहा है? फटाफट एक बार कमेंट कर दीजिए। बाकी मिलेंगे हम लोग कल सेम टाइम पर, तब तक बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।